UPTET 2021 का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम लोग प्रोसेस को देखने वाले हैं। तो अंत तक जरूर इस वीडियो के साथ बने रहिएगा ताकि आपके आवेदन में कोई भी गड़बड़ी ना हो। सबसे पहले आपको official website U P D L Ed dot G O V dot in website पर विजिट करना है। उसके बाद से आपको यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, UP teacher eligibility test UP TET. इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे यूपी टेट खुल कर गया आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना। वेबसाइट आपको एक नए पेज, पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा। उसके बाद से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन होना है और यहाँ पर यूपी टेट रजिस्ट्रेशन लिखा गया है, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। वेबसाइट आपको एक नए पेज पर ले जाएगा जहाँ से आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, किन स्टेप्स के माध्यम से आप अपना आवेदन कंप्लीट कर सकते हैं। और इसी में रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पर देख सकते हैं, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, इसके आगे लिखा गया है क्लिक, तो इस क्लिक पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद से रजिस्ट्रेशन के लिए आपके सामने फॉर्म ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर देखिए कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको बताई गई हैं, फ़ी के बारे में और इमेज किस प्रकार से अपलोड करना है, कितने केबी का होना चाहिए, सब कुछ पढ़ने के बाद से आपको यहाँ पर एक चेकबॉक्स दिया गया है। इस चेकबॉक्स पर आप क्लिक कर देंगे और उसके बाद से नीचे आपके एक लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, पंजीकरण के लिए यहाँ पर क्लिक करें। देखिए यहाँ पंजीकरण के लिए यहाँ पर क्लिक करें, आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से फॉर्म ओपन हो जाएगा आपके सामने। यहाँ पर आपका फॉर्म ओपन हो चुका है जिसमें candidate name, father's name, mother's name और ये सभी बेसिक डिटेल भरनी है। चलिए मैं बेसिक डिटेल को भरता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं। स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आप, मैंने डमी डेटा फिल कर दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग सही से भरिएगा। हाई स्कूल में जो आपका नेम था उसी नेम के अनुसार आपको फिल करना होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए उसके नीचे कैटेगरी दिया गया है, कैटेगरी वाले पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने अनुसार अनरिजर्व यानी कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी हो आप होंगे अपने अनुसार सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर अब मैं अपने अनुसार सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद से नीचे दिया गया है स्पेशल कैटेगरी, इस पर सेलेक्ट करेंगे तो आप फ्रीडम फाइटर हैं या फिर एक्स आर्मी सर्विसमैन हैं या फिर हैंडीकैप्ड हैं या फिर अगर कुछ भी नहीं है तो आपको सिंपली एन ए पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से नीचे आपको जेंडर फिल करना है, मेल या फिर फीमेल आप अपने अनुसार फिल कर देंगे, ठीक है। उसके नीचे आपको मेल आईडी और उसके नीचे मोबाइल नंबर फिल करना है और कैप्चा को फिल करके आप नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से आपसे कंफर्म करने के लिए बोला जाएगा, I agree पर क्लिक करते हुए आप फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद से फिर से एक पॉपअप जनरेट होगा और आपसे बोला जाएगा कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म करने के बाद से आप उसमें कुछ भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको यस प्लीज़ do पर क्लिक कर देना है और अगर आपको लगता है कि कुछ गड़बड़ी हो गई तो एक बार आप क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लें। यहाँ पर मैंने क्रॉस वेरीफाई कर लिया, यस प्लीज़ do पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से एक नया पॉपअप जनरेट होगा, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, you have successfully registered for UP TET 2021, please see your registration number on mobile number and registration detail with OTP on email ID for next step. मतलब कि आपके मोबाइल नंबर पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भेजा गया है और आपके मेल आईडी पर आपका ओटीपी भेजा गया है जिसके माध्यम से आप लॉगिन हो पाएंगे। उसके बाद से आप दोनों को अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से प्राप्त करके क्लिक here to proceed पर आपको क्लिक कर देना है।
एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप, आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और वन टाइम पासवर्ड जो आया हुआ था आपके मेल आईडी पर, वो फिल करके नीचे कैप्चा पर फिल करके लॉगिन पर क्लिक कर देना। नया वेब पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा जिसमें आपके क्वालिफिकेशन और एग्जाम डिटेल के बारे में पूछा जा रहा है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे पहला पूछा जा रहा है मिनिमम क्वालिफिकेशन। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपने कौन सा प्रशिक्षण कर रखा है, डी एल एड, बी एड, अगर आप शिक्षा मित्र हैं, स्पेशल बी टी सी हैं, स्पेशल बी एड हैं, तो ये सब आप अपने अनुसार फिल करेंगे। अगर आप सिंपल बी टी सी कोर्स जो कि अब डी एल एड के नाम से जाना जाता है उत्तर प्रदेश में, तो आपको पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है D El Ed previous known as B T C. अगर आप शिक्षा मित्र हैं तो दूसरा सेलेक्ट करेंगे और अगर आप बी एड हैं तो तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। आप अपने अनुसार सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर डी एल एड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद से पेज रिफ्रेश होगा और नीचे आप जाएंगे तो फिर आपसे पूछा जा रहा है मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टेटस। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका जो प्रशिक्षण है यानी बीएड है या फिर बीटीसी है वो कंप्लीट हो चुका है या फिर आप अपीयरिंग में है फाइनल ईयर में, तो आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर पास को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद से पेज फिर से रिफ्रेश होगा और फिर उसके बाद से आपसे एग्जामिनेशन अप्लाइंग फॉर पूछा जा रहा है, मतलब कि अगर आप पेपर वन के लिए जिसे प्राइमरी बोला जाता है सिर्फ वो अप्लाई करना चाहते हैं, पेपर टू जिसे अपर प्राइमरी बोला जाता है सिर्फ वो अप्लाई करना चाहते हैं, या फिर दोनों अप्लाई करना चाहते हैं। आप अगर दोनों अप्लाई करना चाहेंगे तो अपर प्राइमरी और प्राइमरी वाला यानी बीच वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर मैं सिर्फ प्राइमरी वाले को सेलेक्ट करता हूँ। अगर आप बीच वाला सेलेक्ट करेंगे तो आप दोनों पेपर के लिए एक ही साथ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने प्राइमरी सेलेक्ट कर लिया, आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से नीचे आपसे क्वालिफिकेशन डिटेल पूछा जा रहा है, आपके हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन और डीएलएड का सब कुछ डिटेल आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे कि देखिए, अगर मैं हाई स्कूल के डिटेल को भरना चाहूँ तो सबसे पहले आपको लेफ्ट कॉर्नर में जो एप्लीकेबल येस और नो, तो अगर आपका एप्लीकेबल है तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है चेक बॉक्स को, ठीक है। पासिंग ईयर में मैंने यहाँ पर 2015 भर दिया, आप अपने अनुसार भरेंगे। उसके बाद से रोल नंबर, इनरोलमेंट नंबर लिखा गया है, तो आप अपने हाई स्कूल का रोल नंबर आपके रिजल्ट पर होता है उसको फिल कर देंगे। उसके बाद से पूछा जा रहा है मार्कशीट नंबर। मार्कशीट नंबर आप ध्यान दीजिएगा, आपका जो मार्कशीट है हाई स्कूल वाला उसको आप देखेंगे तो लेफ्ट या फिर राइट टॉप कॉर्नर पर मार्कशीट नंबर लिखा होता है, उसको आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके आगे आपके से टोटल मार्क्स पूछा जा रहा है। हाई स्कूल यूपी बोर्ड में 600 अंकों का होता है, तो मैंने टोटल मार्क्स में 600 भर दिया। मार्क्स ऑब्टेन में आपके कितने मार्क्स थे आप अपने अनुसार फिल कर देंगे और उसके बाद से परसेंटेज मार्क्स आपका बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। यही सभी डिटेल आपका इंटरमीडिएट के लिए भरना है और ग्रेजुएशन के लिए भी भरना है। अगर आपने पीजी किया हुआ है तो पोस्ट ग्रेजुएशन वाले चेक बॉक्स को आप क्लिक करेंगे और डिटेल को फिल करेंगे, और अगर आपने नहीं किया है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं और उसके नीचे डीएलएड वाले को आपको सेलेक्ट कर लेना है, चेक बॉक्स को टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद से डीएलएड का बोर्ड आपको भरना है।
परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश में डीएलएड कराती है तो आपको पीएनपी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से यहाँ पे आप किस ईयर में डीएलएड पास किए हुए हैं उसको यहाँ पर फिल कर देना है। आप अपने अनुसार देख करके सही से फिल करिएगा। तो अगले कॉलम में आपसे आपका रोल नंबर पूछा जा रहा है, आप यहाँ पर अपना रोल नंबर फिल कर देंगे, ठीक है। आपने मार्कशीट पर देख करके सही सही रोल नंबर फिल करिएगा। उसके बाद से यहाँ पर मार्कशीट नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपके फाइनल सेमेस्टर के मार्कशीट पर जो मार्कशीट नंबर होता है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। आप अपने मार्कशीट पर देख करके फिल करेंगे। टोटल मार्क्स आपको फिल करना है, बत्तीस सौ का होता है और उसमें आपको कितने अंक मिले हैं वो अपने अनुसार देख करके सही सही फिल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद से आपका परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके नीचे आप जाएंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर सिटी आपको सेलेक्ट करना है। तीन सिटी आपको सेलेक्ट करना होता है। पहला जैसे कि मैंने मान लिया आगरा, मैंने ले लिया एग्जाम सेंटर, और उसके बाद से इसके नीचे आप जाएंगे तो दूसरा एग्जाम सेंटर फिर आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। दूसरा मैंने सेलेक्ट कर लिया, फिर इसके बाद से अलीगढ़ सेलेक्ट कर लिया और इसके बाद से फिर आपको तीसरा इसी प्रकार से एग्जाम सेंटर को सेलेक्ट कर लेना है। तीसरा मैंने यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तीसरा मैं ले ले रहा हूँ अंबेडकर नगर, ठीक है। आप अपने अनुसार आपको जहाँ भी एग्जाम देना होगा एग्जामिनेशन सेंटर को आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद से नीचे आपसे पूछा जा रहा है एग्जाम सब्जेक्ट ग्रुप, ठीक है। तो यहाँ पर आप आर्ट साइड से बिलोंग करते हैं या फिर साइंस साइड से बिलोंग करते हैं, ये आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं साइंस साइड सेलेक्ट करता हूँ, आप अपने अनुसार इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद से लैंग्वेज फर्स्ट में बाय डिफ़ॉल्ट ये हिंदी रहता है, ठीक है। लैंग्वेज सेकंड में आपको अपने अनुसार तीन ऑप्शन दिया गया है, आप अपने अनुसार इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कौन सा लेना है, इंग्लिश, उर्दू और संस्कृत, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश ले रहा हूँ क्योंकि उर्दू और संस्कृत मुझे नहीं आती है, तो यहाँ पर मैं इंग्लिश लेता हूँ। आप अपने अनुसार आप किस में कंफर्टेबल हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद से नीचे कैप्चा फिल करके आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपका पूरा डिटेल रिव्यू करने के लिए आपके पास आ जाएगा, ठीक है। इसको एक बार आप क्रॉस वेरीफाई कर लीजिए कि कहीं आपका कोई गलती तो नहीं हो गया है। पूरा देखने के बाद से जब आपने क्रॉस वेरीफाई कर लिया उसके बाद से I agree पर आप क्लिक करेंगे और फाइनल सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने एक पॉपअप जनरेट होगा जिसमें बोला जाएगा कि आप बाद में कोई भी चेंज नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपने सब कुछ वेरीफाई कर लिया तो यस प्लीज do पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से ऑटोमेटिक पेज आपका लॉग आउट हो जाएगा। उसके बाद से आपको लॉगिन पर क्लिक करना है, जैसे स्टार्टिंग में आपने देखा था। लॉगिन करने के बाद से आपके सामने ये स्क्रीन आएगा जिसमें आपको पासवर्ड बदलने के लिए बोला जाएगा। आपका ईमेल आईडी पर जो वन टाइम पासवर्ड आया था उसको आपको यहाँ पर फिल कर देना है और नीचे आप न्यू पासवर्ड आप सेलेक्ट करेंगे। पासवर्ड के कुछ नियम है, आठ से तेरह कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए। टीपी फिल कर दिया मैंने और न्यू पासवर्ड भी सेलेक्ट कर लिया है। अपने अनुसार आप पासवर्ड बना करके सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। ये वेबसाइट आपको एक नए पेज पर रीडायरेक्ट कर देगी। आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और नया पासवर्ड जो आपने बनाया है उसको फिल करके, कैप्चा फिल करके आपको नीचे लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। ये आपको वेरीफाई किया जा रहा है कि आपने जो पासवर्ड बनाया है आप वही कैंडिडेट हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था। नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल चुका और स्टेप टू आपका ओपन हो गया, मतलब कि स्टेप वन आपने कंप्लीट कर लिया। स्टेप टू में पे फी पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको पेमेंट करना है, ठीक है।
पे फी पर आप जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक नया वेब पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका नेम और रजिस्ट्रेशन फ़ी कितना आपको फ़ी करना है और लास्ट में सबसे राइट में आपको दिखेगा एक्शन, उसके जस्ट नीचे लिखा गया है सेलेक्ट। इस सेलेक्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। ये वेबसाइट आपको पेमेंट गेटवे पर ले जाएगी, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर आप देख सकते हैं S B I M O P S लिखा हुआ है। ये रेडियो बटन पर आप क्लिक कर देंगे और प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। फिर से एक नया वेब पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। मैं अदर बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करने जा रहा हूँ तो यहाँ पर क्लिक here पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपके सामने सब कुछ डिटेल ओपन होकर के आ जाएगा। आप एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा। उसके बाद से कंफर्म बटन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर से एक नया वेब पेज ओपन हो जाएगा और फिर से आपको कंफर्म बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। आपसे आपके क्रेडेंशियल के बारे में पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पे card number, expiry date, card holder name और सीवीवी नंबर पूछा जा रहा है। उसके नीचे आपको जो कैप्चा दिया गया वो फिल करके पे बटन पर क्लिक करना है। चलिए मैं सब कुछ डिटेल फिल करके फिर पे करके दिखाता हूँ। सब कुछ डिटेल फिल करने के बाद से मैंने पे पर क्लिक किया। ट्रांजैक्शन इज बीइंग प्रोसेस्ड आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पेमेंट हो रहा है। आपको कुछ भी बैक बटन को क्लिक नहीं करना है। यहाँ पर देखिए पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है, कंप्लीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। उसके बाद से आपका पेज ऑटोमेटिक जो है रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद से देखिए स्टेप टू में जो फ़ी पेमेंट वाला था वो फ़ी पेड ग्रीन कलर से हाईलाइट हो चुका है। उसके बाद से स्टेप थ्री आपको कंप्लीट करना है, फिल रजिस्ट्रेशन पार्ट टू, इस पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। से नया पेज ओपन होगा जिसको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आपको नेक्स्ट बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से आ, आपका करस्पॉन्डेंस और कम्युनिकेशन एड्रेस डिटेल फिल करने का पेज ओपन हो जाएगा। इसमें सबसे पहले आपको ऊपर दिख रहा होगा पेरेंट्स गार्जियन नेम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पूरा डिटेल फिल करता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। देखिए आपको सिंपली ये एड्रेस फिल करना है।
पीछे आपको एक ऑप्शन दिया गया है सेलेक्ट का, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक अपना फ़ोटो आईडी प्रूफ सेलेक्ट करना है, ठीक है। PAN card, driving licence, passport, ration card, bank passbook और वोटर आईडी का ऑप्शन आपको दिया गया है। यहाँ पर आधार का ऑप्शन नहीं दिया गया, तो आप अपने अनुसार देख लीजिएगा। पैन कार्ड मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ठीक है। उसके नीचे जस्ट आपको आईडी नंबर फिल करना है, मतलब पैन नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। पैन नंबर फिल करके कैप्चा फिल करेंगे और सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इस सबमिट बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और बोला जाएगा कि आप प्रमाणित करते हैं कि सब कुछ डेटा जो आपके द्वारा उपलब्ध कराया गया है वो सही है। उसके बाद से आपको यहाँ पर सहमति देने के लिए I agree check box पर क्लिक कर देना है और फाइनल सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपके स्क्रीन पर एक पॉपअप जनरेट होगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि कोई भी करेक्शन आप नहीं कर पाएंगे बाद में जा करके, ठीक है। तो आप अगर सब कुछ क्रॉस वेरीफाई कर चुके हैं तो यस प्लीज़ do button पर आपको क्लिक कर देना है। एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और ये बोला जाएगा कि you have successfully fill the application form, please upload photo and signature for complete the process. तो आपको click here to upload document पर क्लिक कर देना है।
या अगर आपका बाय डिफ़ॉल्ट लॉग आउट हो जाता है तो फिर से आप लॉगिन करेंगे और स्टेप फोर में अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर वाले पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ऐसा कुछ वेब पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। चूज फाइल पर क्लिक करके आप दोनों फोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद से कैप्चा फिल करके उसके बाद से जो भी इमेज और सिग्नेचर आपने सेलेक्ट किया था वो आपके स्क्रीन पर शो होने लगेगा। फिर नीचे कैप्चा दिया गया, इस कैप्चा को फिल करते हुए नीचे आप जाएंगे तो I agree का चेकबॉक्स दिया गया, इस पर क्लिक करके क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक पॉपअप जनरेट होगा जिसमें आपसे बोला जाएगा कि आप फर्दर इसमें कोई भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो आप यस प्लीज़ डू पर क्लिक करेंगे और फाइनल सबमिट का बटन आपके सामने हाईलाइट हो जाएगा। आपको फाइनल सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद से स्टेप फोर आपको ग्रीन कलर से हाईलाइट दिखने लगेगा, इमेज अपलोडेड, यानी कि चार स्टेप तक आपने कंप्लीट कर लिया। स्टेप फाइव में आपको प्रिंट आउट लेना है अपने फॉर्म का। प्रिंट फॉर्म वाला लिंक दिख रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका पूरा फॉर्म पीडीएफ में डाउनलोड होकर के आपके कंप्यूटर या फिर मोबाइल स्क्रीन पर आ जाएगा। उसको आप फ्यूचर यूज के लिए सेफ रखिएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।